आप सभी का स्वागत है। NEET 2022 का एग्ज़ाम का डेट और एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। मैंने आप सभी को प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट बता दिया है। अभी मैं आप सभी को एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर बताने वाला हूँ। कुछ नए स्टूडेंट्स हैं जो इस बार प्रिपरेशन स्टार्ट किए हैं, उनको नहीं पता है। 200 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और इसका पैटर्न क्या है आप सभी समझिए। सबसे पहले सबसे पहले आप सभी को बता दूं कि टोटल 200 क्वेश्चंस आप सभी को दिए जाएंगे। इसमें से आपको ओनली 180 क्वेश्चंस ही करना है। और मैं आपको बता दूं कि 180 क्वेश्चंस करने का क्या प्रोसीजर है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बोटनी और जूलॉजी, ये चार सब्जेक्ट होगा। और इसमें से आपको देखिए सेक्शन डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, डिवाइड किया गया है। सेक्शन ए और बी फिजिक्स में, केमिस्ट्री में भी सेम, बोटनी और जूलॉजी, दो सेक्शन दिए जाएंगे। और इन दोनों सेक्शन में सेक्शन ए में 35 क्वेश्चंस ईच है यहाँ पे, देखिए ध्यान से। और मैं आपको बता दूं जो सेक्शन ए है जिसमें 35 क्वेश्चंस दिए जाएंगे उसको करना कंपलसरी है। 35 क्वेश्चंस करना बहुत कंपलसरी है, टोटल 35 करना है आपको। लेकिन जो सेक्शन बी है सभी में, सेक्शन बी में आपको 15, 15, 15 और 15 क्वेश्चन दिए गए हैं। इन 15 क्वेश्चंस में आपको सिर्फ और सिर्फ 10, 10, 10, 10 क्वेश्चंस करने हैं। मतलब 15 क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे। इसमें से आप अपने अकॉर्डिंग जो भी 15 क्वेश्चंस में से 10 क्वेश्चंस आपको आते हैं वही आपको करना है। अब कुछ स्टूडेंट समझदारी ये करेंगे कि 15 के 15 क्वेश्चंस करने की कोशिश करेंगे तो नहीं, आप सभी को सिर्फ 10 ही क्वेश्चंस काउंट करके करने हैं। I think आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो 35, 35, 35, 35 करना कंपलसरी है। और 15 में 10 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन, तो टोटल 180 क्वेश्चन ही आप सभी को करना है। I think आप सभी को समझ में आ गया होगा। कल मैं एक और वीडियो आपके लिए बनाऊंगा और ओ एम आर सीट पर समझाऊंगा कि आपको वहां पे सेक्शन बी में कैसे करना है अटेम्प्ट, ताकि आप सभी को दिक्कत ना हो। ठीक है, आई बात समझ में। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और आप सभी स्टे करें। नेक्स्ट वीडियो कंप्लीट प्रोसेस का मैं आप सभी को बता दूंगा कैसे कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अभी के लिए इतना ही।